आज मैं आप लोगों का जो डाउट है वो इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दूंगा। जो बेस्ट टाइम कौन सा होता है nifty50 और banknifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। एक ऐसा खुफिया टाइम है, अगर आप लोग उस टाइम पर ट्रेड करते हो तो आप लोगों का लॉस तो बिल्कुल ही नहीं होगा। जो टाइम होता है ना banknifty और Nifty50 के अंदर ट्रेड करने के लिए, वो दो टाइम होता है। वो कब आप लोगों को उस टाइम के ऊपर ट्रेड करना है वो मैं इस वीडियो के अंदर क्लियर करूंगा। आप लोगों ने बहुत सारे वीडियो देखा होगा, लेकिन जो मैं आज आप लोगों को एक खुफिया टाइम बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, अगर आप लोग इस टाइम को जान जाओगे ना और इस टाइम को फॉलो करोगे तो आप लोग देख लेना जो आप लोगों का जो टारगेट होगा वो 99.99% टारगेट हिट होगा। जी हाँ, यहाँ पर देखिए लॉजिक आप लोगों को समझना पड़ेगा, जो आप लोगों को किस टाइम पर ट्रेड करना है, कौन सा खुफिया टाइम है। तो जानने के लिए आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप लोग इस वीडियो को स्किप कर देते हो तो जो मैं खुफिया टाइम बता दूंगा वो आप लोगों को पता बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अगर आप लोगों ने मेरा फ्री वाला Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अभी फ्री वाला Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिए। और जिन लोगों को मेरा कोर्स चाहिए वो लोग जाएं Telegram के ऊपर, फुल डिटेल मिल जाएगा, आप लोगों को कोर्स मिल जाएगा। अगर आप लोग कुछ और भी चाहते हो तो वो भी आप लोगों को Telegram के ऊपर मिल जाएगा। बस एक बात का यहाँ पर ध्यान रखना, आप लोगों को यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है। अगर इस वीडियो के अंदर 100 लाइक आ गया तो मैं आप लोगों के लिए ज़बरदस्त एडवांस लेवल पर कोर्स लाने वाला हूँ। तो आप लोग इस वीडियो को कम से कम 100 लाइक ज़रूर से ज़रूर दें और इस वीडियो को पूरा वॉच करें। नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के नोटिफिकेशन पर ज़रूर से ज़रूर क्लिक कर लेना। अगर आप लोग बेल आइकन के नोटिफिकेशन पर क्लिक नहीं करते हो तो मेरे आने वाले वीडियो आप तक नहीं पहुंच पाएंगे। तो पहले हम जान लेते हैं हमें इस खुफिया टाइम के बारे में जो क्या-क्या यहाँ पर चीज़ों को फॉलो करना है। तो सबसे पहले जान लीजिए, इस खुफिया टाइम को जानने के लिए आप लोगों को ये चीज़ करना है, जो आप लोगों को देखना है जो मार्केट का ट्रेंड क्या है। तो मार्केट का जो अभी का जो ट्रेंड है वो क्या है, डाउन ट्रेंड है, ठीक है। पहला नंबर तो क्लियर हो गया, ठीक है। अब ये डाउन ट्रेंड के अंदर आप लोगों को किस तरीके से कामकाज करना है। देखिए मार्केट के अंदर तीन ट्रेंड होता है। पहला होता है इस तरीके का अप ट्रेंड, ठीक है, दूसरा होता है इस तरीके का डाउन ट्रेंड और तीसरा होता है इस तरीके का, इसे हम क्या कहते हैं, साइडवेज। तीन ट्रेंड होता है, ठीक है। अब यहाँ पर प्राइस एक्शन क्या कह रही है, ये जो है प्राइस एक्शन यहाँ पर क्या कह रही है, तो यहाँ पर ये क्या है भैया, ये सपोर्ट है, ठीक है। तो ये क्या हो गया ए, ठीक है। इससे ऊपर कौन सा सपोर्ट है, यहाँ पर ये, ये बी। मैं आप लोगों को यहाँ पर सीधे तरीके से समझा रहा हूँ, अगर आप लोगों को समझ में नहीं आता है तो। ये हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी और ये हो गया डी, ठीक है। ये चीज़ें तो क्लियर होगी। अब यहाँ पर ये ए, ये बी, ये सी और ये डी, क्लियर। और ये तो पूरा साइडवेज हो गया। अब यहाँ पर आप लोगों को किस तरीके से कामकाज करना है और किस टाइम पर करना है, तो देखिए अपना जो इंडियन मार्केट ओपनिंग होता है वो कब होता है भाई मेरे, वो होता है नौ बजकर पंद्रह मिनट के ऊपर ओपनिंग होता है। जी हाँ, नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ओपनिंग होता है और क्लोज कब होता है, तीन बजकर तीस मिनट पर क्लोज होता है, ठीक है, क्लियर। ये तो क्लियर हो गया। अब आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, तो इसे ध्यान से सुन लेना। जिन लोगों को सीखना है और जिन लोगों को नहीं सीखना है तो जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान से कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो पहले आप लोगों को चलना है भाई मेरे वनडे के चार्ट के ऊपर। जैसा कि मैंने यहाँ पर वनडे का चार्ट लगा दिया है, पहले हम यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। खुफिया टाइम को समझना है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर मैंने वनडे का चार्ट लगा दिया। तो यहाँ पर वनडे के चार्ट के ऊपर आप लोगों को ये देखना है जो हमारा रजिस्टेंस एरिया कहाँ है और सपोर्ट एरिया कहाँ है। तो यहाँ पर प्रीवियस डे का वन डे का कैंडल देखना है, यानी कि वन डे के चार्ट के ऊपर देखना है। जो प्रीवियस डे जो हाई लगाया था वो कहाँ लगाया था भाई मेरे, तो यहाँ पर देखो प्रीवियस डे तेरह तारीख को जो हाई लगाया था वो लगाया था भाई मेरे तेईस हज़ार आठ सौ तिहत्तर का, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसके हाई को मार्क कर लेते हैं, ठीक है। भैया लो क्या लगाया था, तो लो भी यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो तेईस हज़ार पाँच सौ नौ का। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया भैया, तेईस हज़ार पाँच सौ नौ को जो है यहाँ पर देखिए थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाएगा, उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एग्जैक्ट यहाँ पर लग गया, ठीक है। अब क्या करना है आप लोगों को, अब आप लोगों को पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ जाना है। अब यहाँ पर हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आ चुके हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो लॉजिक समझने वाली बात है, यहाँ पर जो प्रीवियस डे का हाई था वो देख सकते हो ये है।
तेरह तारीख में, और ये कहाँ तक है भैया, यहाँ तक देख सकते हो एग्जैक्ट ये हो गया और ये हो गया, ठीक है। और एग्जैक्ट कहाँ आ गया, ये नौ पंद्रह का कैंडल है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये जो प्रीवियस डे का हाई था और ये जो प्रीवियस डे का लो था, nifty 50 ने कहाँ ओपनिंग दिया, जो प्रीवियस डे का लो था उसी के आसपास ओपनिंग दिया। तो यहाँ पर आप लोगों ने क्या लॉजिक समझा, तो यहाँ पर आप लोगों को लॉजिक ये समझना है, आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, तो देखिए यहाँ पर खुफिया टाइम समझ लीजिए। जो सही समय होता है ट्रेड करने के लिए वो होता है, वो चाहे nifty 50 हो banknifty, ठीक है, दोनों ही इंडेक्स के अंदर सेम आप लोगों को स्ट्रेटजी को फॉलो करना है, ठीक है, और सेम खुफिया टाइम भी होगा, ठीक है। तो देखिए नौ बजकर तीस मिनट से लेकर के, ठीक है, ध्यान से समझना मेरी बातों को, नौ बजकर तीस मिनट से लेकर के दस बज के तीस मिनट तक का जो ये खुफिया टाइम है, ये क्या है, ये मार्केट का ट्रेंड है, जहाँ पर ट्रेड करने के लिए ये सही समय होता है। जी हाँ, ठीक है। अब ये तो फर्स्ट आवर का हो गया। अब नेक्स्ट आवर के टाइम जो होता है वो होता है, यहाँ पर एग्जैक्ट टाइम की बात करेंगे तो भाई मेरे एक तीस से लेकर के दो बजकर बीस मिनट तक, ठीक है, ये दो टाइम जो होता है ये खुफिया टाइम होता है। अगर इस दौरान आप लोग ट्रेड करते हो तो हमेशा प्रॉफिट में रहोगे। अगर आप लोग इसके बाद ट्रेड करते हो तो यहाँ पर ज़्यादा जो मार्केट होता है वोलेटाइल होता है, या तो फिर साइडवेज के अंदर होता है। वोलेटाइल मतलब ज़्यादा अप एंड डाउन, ठीक है। बड़ी बड़ी कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, यहाँ कॉल और पुट, यहाँ एंट्री ली और सीधा जो है यहाँ से, मतलब आपके कंडीशन को यहाँ पर फुलफिल नहीं करेगा, ठीक है। ये खुफिया टाइम मैं आप लोगों को बताया हूँ। अब ये खुफिया टाइम के अंदर आप लोगों को ट्रेड कैसे करना है, तो चलिए यहाँ पर हम पहले चार्ट को क्लियर कर लेते हैं। तो यहाँ पर चार्ट को क्लियर कर लिया, तो यहाँ पर तेईस हज़ार पाँच सौ नौ का क्या था भैया, प्रीवियस डे का लो था, तो हमें लो को मार्क करना था, तो यहाँ पर हमने लो को मार्क कर लिया। अब देखो यहाँ पर समझने वाली बात है, लॉजिक भी समझोगे तभी तो भाई मेरे। अब यहाँ पर लॉजिक देखो, मार्केट यहाँ ओपनिंग हुई, यहाँ ओपनिंग हुई, ठीक है, और उसके बाद आप लोग देख सकते हो ये है दस बजे का, ठीक है, टाइम, ये दस बजे का टाइम है। तो आप लोगों को क्या करना है भाई मेरे, दस बजे तक आप लोगों को एंट्री बनाना है किस तरीके से। तो यहाँ पर जो हाई था वो था आठ सौ चौहत्तर, क्या था? आठ सौ चौहत्तर। यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को, एक मिनट में वन डे के चार्ट के ऊपर चलता हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर समझ में आ जाए। तो यहाँ पर देखो ये, ये था प्रीवियस डे का हाई, प्रीवियस डे का हाई है ना भाई मेरे, कमेंट करके कमेंट कर ज़रूर बताना। ये हाई है, आप पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर चलो। अब यहाँ पर देखो एंट्री जो बनेगा हमारा यहाँ पर नौ तीस से लेकर के कब बनेगा, दस तीस तक, ठीक है। तो यहाँ मार्केट ओपनिंग हुआ, nifty फिफ्टी यहाँ ओपनिंग हुआ, और उसके बाद क्या हुआ भाई मेरे, ये जो प्रीवियस डे का लो था यहाँ पर कौन सा कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, और देखो टाइमिंग, देखो टाइमिंग यहाँ पर नोट करो, टाइमिंग नौ बजकर चालीस मिनट, मैंने क्या कहा, नौ बजकर तीस मिनट से लेकर के दस बजकर तीस मिनट तक ही हमें ट्रेड सेटअप बनाना है, उसके बाद बिल्कुल भी मार्केट को नहीं देखना है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर कौन सा कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, हैमर कैंडल का, ठीक है। अब ये जो हैमर कैंडल बना, तो अब यहाँ पर एंट्री कैसे बनेगा, तो देखो ये जो इसका हाई है, हाई की बात करेंगे तो देखो यहाँ पर हाई जो है तेईस हज़ार पाँच सौ तिरानवे। नेक्स्ट कैंडल देखो, जब इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देगी नेक्स्ट कैंडल, चाहे वो नेक्स्ट कैंडल दे या फिर दो तीन कैंडल के बाद दे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो देखो क्लोजिंग देखो भैया तेईस हज़ार पाँच सौ छियानवे, ठीक है। अब तेईस हज़ार पाँच सौ छियानवे, इसका हाई कितना है तेईस हज़ार पाँच सौ तिरानवे, ठीक है। इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे दिया, यहाँ पर एंट्री बनाओ, एंट्री बनाओ, और ये देखो यहाँ पर जो टारगेट रखना है हमेशा भैया फिफ्टी टू, फिफ्टी टू कितना रखना है, फिफ्टी टू सेवेंटी या फिर एट्टी, ठीक है। फिफ्टी पॉइंट तो ईजिली मिल जाता है इसमें। अब यहाँ से लेकर के यहाँ तक की बात करेंगे, अगर हमने यहाँ पर एंट्री बना लिया, क्लोजिंग पर बना लिया, यहाँ तक बना लिया थोड़ा बहुत, तो देखो यहाँ पर कितना पॉइंट कहा था ब्रदर मैं, यहाँ पर fifty two seventy eighty point, यहाँ पर सेवेंटी फाइव पॉइंट मिला, यानी कि अगर हम यहाँ पर प्रीमियम की बात करेंगे तो यहाँ पर अप्रोक्स ट्वेंटी फाइव और, अ, टेन, यानी कि पैंतीस रुपये का वन क्वांटिटी के अंदर, और nifty फिफ्टी के अंदर जो एक लॉट होता है वो होता है पच्चीस क्वांटिटी का। तो यहाँ पर आप लोग हिसाब लगा लो कितना बन गया, पैंतीस दूना सात सौ, ठीक है, और पैंतीस पाँचा कितने हो गया, साढ़े सत्रह, यानी कि एक सौ सत्तर रुपये, एक सौ सत्तर आठ सौ और सात पाँच बारह, बारह हो गए ना, अप्रॉक्स यहाँ पर नौ सौ रुपये का प्रॉफिट हो जाता है एक लॉट के अंदर। तो यहाँ पर मेरा टारगेट मिल गया। अगेन फिर फिर देख सकते हो इस लेवल के पास फिर आई, फिर यहीं से सपोर्ट लिया गया भैया मेरे। तो यहाँ पर एंट्री बनता है, यहाँ पर एंट्री बना लेते और यहाँ से लेकर के यहाँ तक देखो कितना पॉइंट बन जाता है। देखो तुम्हारे सामने है, सारी चीज़ें मैं क्लियर कर दूंगा। देखो यहाँ से एग्जैक्ट लेवल की बात करेंगे तो ये है, ये वाला लेवल, ये यहाँ, यहाँ से लेके यहाँ तक ईजिली आप लोगों को यहाँ पर 50 पॉइंट तो मिल ही जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो। तो इस तरीके से आप लोग कामकाज क्यों नहीं करते हो? अगर आप लोग इस तरीके से कामकाज करोगे तो हमेशा प्रॉफिट के अंदर रहोगे। सेम रूल्स जो है banknifty के अंदर भी लगेगा, ठीक है ना। तो मैं आप लोगों को हमेशा कहता हूँ, आप लोग देखिए जो भी स्ट्रेटजी सीखते हो उसकी पहले बैक टेस्टिंग करिए, फिर पेपर ट्रेडिंग करिए, फिर आप लोग रियल मनी से ट्रेड किया करो। ऐसा नहीं कि मैंने यहाँ पर बता दिया और आप लोग जा कर के कल से ही स्टार्ट कर दो ना, मैं किसी को यहाँ पर रिकमेंड नहीं करता हूँ। आप लोग उसकी बैक टेस्टिंग करो, पेपर ट्रेडिंग करो, फिर जाके रियल मनी से ट्रेड करो। तो आशा करता हूँ ये जो बेस्ट टाइम मैं आप लोगों को बताया, यानी कि खुफिया टाइम जो बताया, वो आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो आशा करता हूँ आप लोग एक लाइक ज़रूर करेंगे। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।